नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल CUET INDIA पे। जैसे कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने सिलेबस को देखा कि हिस्ट्री का क्या सिलेबस है, उसी कड़ी में हम लोगों ने देखे कि देखे थे कि हिस्ट्री के तीन भाग हैं, प्राचीन काल, मध्यकालीन और आधुनिक। इन तीनों से मिला करके टोटल 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से हमको बस 40 क्वेश्चन का ही जवाब देना है। आप लोगों ने सिलेबस भी देखा कि एनटीए ने किस तरीके का सिलेबस दिया है। जो ट्वेल्थ क्लास के बुक जो है वो तीन पार्ट में, उन तीनों बुक को आधार बना करके एनटीए सिलेबस दिए थे और उसी तीनों पार्ट को, तीनों तीनों पार्ट को मिला करके 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो उसी कड़ी में हम आज अपने पहले बुक का, यानी ट्वेल्थ क्लास के पहले बुक जो प्राचीन इतिहास का है, उसका पहला चैप्टर पढ़ने का प्रयास करेंगे। बड़े ही आसान शब्दों में पढ़ने का प्रयास करेंगे और यहाँ से लगभग लगभग आपको ना ज़्यादा तो कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। चलिए चलते हैं हम अपने पहले चैप्टर की ओर। पहला चैप्टर हमारा ईंट, मनके और अस्थियाँ, यानी कि ब्रिक्स, बिट्स एंड बॉन्स, इन चैप्टरों के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। पहला जो हमारे हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत ईंट, मनके और अस्थियाँ, कुल मिलाकर के हम हड़प्पा सभ्यता को छह भागों में बांटे हैं, यानी छह टॉपिक में बांटे हैं। और उस छह टॉपिक के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे कि हड़प्पा सभ्यता का उद्भव, हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी कैसे मिला और हड़प्पा सभ्यता के जानकारी से लेकर के पतन तक के बारे में हम इस इसमें पढ़ने का प्रयास करेंगे इन छः पॉइंट के जरिए ही। देखिए, उसमें अगर छः पॉइंट की बात करें तो जो हमारा पहला पॉइंट है उसमें खोज का इतिहास, यानी कि हड़प्पा सभ्यता के जो खोज का इतिहास है इसके बारे में पढ़ेंगे। दूसरा हमारा है भौगोलिक विस्तार, यानी कि भौगोलिक विस्तार, हड़प्पा सभ्यता का विस्तार पूछ देगा कि आपको नॉर्थ में कहाँ था, साउथ में कहाँ था, ईस्ट में कहाँ था, वेस्ट में कहाँ था। इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं और पूछे जाए जाएंगे भी। तो आपको इस पर बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान देना है मैप पे, ताकि आपको वहाँ से जो अगर क्वेश्चन आए तो आपको गलत ना हो। तीसरा जो हमारा है वो विशेष, यानी विशेषताएं, यानी हड़प्पा सभ्यता की क्या विशेषताएं हैं। जैसे हम सुने हैं कि वहाँ का नगर नियोजन बहुत अच्छा था, जिसका जिसको आज भी देखते हैं कहीं ना कहीं थोड़ा सा मॉडिफाई करके आज भी उसी रूप में हम लोग चलते हैं कि उसी का नगर नियोजन का फॉलो करते हैं। कुछ भी चीज़ें जो है, कुछ भी चीज़ जो आज हम परिवर्तन करते हैं वो कहीं ना कहीं हम अपने पुराने सभ्यता से सीखते हैं, इसके बाद ही उसमें कुछ परिवर्तन करके जो हमारे लिए सुधार हो उसको देख करके हम कुछ अपना आगे का कार्यक्रम करते हैं। इसी में देखेंगे हमारा जो चौथा है वो स्थल, विशेष करके जो हम स्थल के बारे में पढ़ेंगे, जैसे हड़प्पा हो गया, मोहनजोदारो हो गया, कालीबंगा हो गया, इन सभी स्थलों के बारे में पढ़ेंगे कि वहाँ से कौन कौन चीज़ें का प्रमाण मिला है। जैसे हम देखेंगे आर एच फोर्टी सेवन का कब्रिस्तान, ये पूछेगा आपको वन लाइन में पूछ सकता है कि आर एच फोर्टी सेवन का कब्रिस्तान कहाँ से मिला है, तो आपका जवाब रहेगा कि इसमें जब हम पढ़ेंगे आगे तो देखेंगे कि ये कहाँ मिला है। इसके बाद इसी तरीके के क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे डॉकयार्ड कहाँ था, बंदरगाह शहर कौन था, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे भी जाएंगे।
तो विशेष ध्यान देना है यहाँ पे। फिर इसके बारे में हम पढ़ेंगे स्थिति के बारे में, यहाँ वहाँ की सामाजिक स्थिति के बारे में पढ़ेंगे, वहाँ के आर्थिक स्थिति के बारे में पढ़ेंगे और वहाँ के और भी जो जो स्थिति, धार्मिक स्थिति हो गया, इन सभी के बारे में हम इस टॉपिक में या इस, इस टॉपिक में पढ़ेंगे। इसके बाद पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता के पतन। क्योंकि हड़प्पा सभ्यता को अगर यहाँ पे आप लोग इस लेवल में आप लोग को उतना बहुत ज़्यादा डीप लेवल में जाना नहीं है, लेकिन अगर आप जाएंगे तो देखेंगे कि कहा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया था। लेकिन आधुनिक जो इतिहासकार है वो कहते हैं हड़प्पा सभ्यता का पतन नहीं हुआ था, बल्कि वो शहरी सभ्यता से ग्रामीण सभ्यता में तब्दील हो गई थी। चलिए ये बातें जो है मतलब यहीं से हम अपने ये छः टॉपिक के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे पूरी हड़प्पा सभ्यता को। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए चैप्टर पे जाने से पहले हम इन तीन बातों को समझ लेते हैं। यहीं से हमारा पृष्ठभूमि तैयार होता है। हड़प्पा सभ्यता की जो पृष्ठभूमि होती, पृष्ठभूमि है वो इन्हीं तीनों, तीनों टॉपिक को इन्हीं तीनों बातों से हम समझने का प्रयास करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। देखिए पहला जो है हमारा वो काल निर्धारण, यानी कि काल निर्धारण के बारे में देखेंगे कि हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण क्या है। तो इसमें हम पहला जो देखेंगे वो कार्बन डेटिंग, यानी कार्बन डेटिंग यानी किसी वस्तु से कार्बन की मात्रा को ले लिया जाता था, उसके बाद अनुमान लगाया जाता था कि इसका आयु क्या होगा। तो उस आधार पर अगर हम हड़प्पा सभ्यता को देखते हैं तो उस आधार पर जो है हड़प्पा सभ्यता का 2350 ईस्वी से लेकर 1750 ईस्वी। आपको वन लाइन में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए कार्बन 14, जिसको सी फोर्टी भी कहते हैं, सी फोर्टी भी कहते हैं, यानी कि इस पूछेगा आपको कि बताइए कि हड़प्पा सभ्यता का आयु क्या था कार्बन 14 विधि के अनुसार, तो आपका जवाब होगा 2350 ईस्वी से लेकर 1750 ईस्वी। उसी कड़ी में हम अगर देखेंगे तो जॉन मार्शल, उसका अपना कार्यकाल है, क्योंकि यहाँ पे इतिहास, इतिहासकार जो थे वो अलग-अलग मत अपने अपने विचार देते कि, कि किसका कार्यकाल कब था, कहाँ से क्या था। तो इस तरीके से हम देखेंगे जॉन मार्शल के जो देखेंगे तो जॉन मार्शल ने बताए थे 3250 ईस्वी से लेकर 2750 ईस्वी। क्योंकि यहाँ पे अगर हम वो किसी बड़े एग्जाम की तैयारी करते तो इसके बारे में हम और डीप में पढ़ते कि कौन कौन से मत कौन कौन दिए थे, लेकिन आप लोगों के इतना ही सफिशियंट है। अब हम देखते हैं सिंधु सभ्यता के निर्माता, यानी कि निर्माता, एक वो सिंधु सभ्यता के जो निर्माता थे वो मिश्रित प्रजाति से थे, यानी अलग-अलग प्रजाति से, यानी कि मिक्स थे ये। इस मिक्स में हम देखेंगे तो मूल रूप से हम चार का नाम जानते हैं। पहला जो है हमारा, पहला जो है हमारा प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, पहला जो है प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड हो गया। दूसरा हम देखेंगे, दूसरा जो हो गया हमारा अल्पाइन, अल्पाइन प्रजाति के हो गए। तीसरा जो हमारा है वो हमारा तीसरा जो है भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय हो गया। इसको हम द्रविड़ भी कहते हैं, कहीं पे कहीं पे इसको द्रविड़ भी कहते हैं, द्रविड़ भी कहते हैं। और चौथा जो हो गया मंगोलाइड, चौथा जो है मंगोलाइड। यानी कि देखेंगे आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि हड़प्पा सभ्यता के जो निर्माता थे वो कैसे थे, पूछेगा एकीकृत थे, द्विकृत थे या मिश्रित थे, तो आपका क्या जवाब होगा, मिश्रित थे। आपको कभी-कभी ये भी दे देगा, ये चार ऑप्शन दे देगा, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड हो गया, अल्पाइन हो गया, भूमध्य सागरीय हो गया जिसको द्रविड़ भी कहते हैं, और मंगोलाइड। ये चार ऑप्शन ना दे करके आपको तीन ऑप्शन दे देगा और चौथा दूसरा दे देगा। आपसे पूछेगा कि बताइए इनमें से कौन से प्रजाति जो है हड़प्पा सभ्यता से संबंधित नहीं है, तो आपको ठीक ढंग से इसको देखना है। फिर आगे हम देखेंगे सिंधु सभ्यता के समकालीन सभ्यता, यानी कि जिस समय भारत में सिंधु घाटी की सभ्यता चल रही थी उस समय उसके समकालीन यानी उसी के सापेक्ष दूसरा कौन सी सभ्यता चल रहा था। तो इसमें देखेंगे भारत से अगर भारत से अगर बाहर देखेंगे तो पहला जो था वो चीन की सभ्यता था। ईरान इराक में जब हम देखेंगे तो ईरान इराक के तरफ मेसोपोटामिया की सभ्यता था, और अफ्रीका में जब देखेंगे तो वो मिस्र की सभ्यता था। यानी ये तीनों सभ्यता उसी के कार्य यानी कि उसी के समकालीन चल रहा था उस समय। तो यहीं से हम अपनी मतलब कि जो हड़प्पा सभ्यता की पृष्ठभूमि है यहीं से हम देखते हैं, ये, ये मतलब उसका बेसिक है। अब हम चलते हैं अपने मेन स्लाइड की ओर। देखिए, जैसे हम अपने आपको बताए थे कि हम छह खंडों में बांट करके हड़प्पा सभ्यता को पढ़ेंगे, उसी कड़ी में हम पहला हमारा जो है वह है खोज का इतिहास, यानी हड़प्पा सभ्यता का खोज का इतिहास। सबसे पहली बार हड़प्पा सभ्यता का जो हमारा साक्ष्य मिला था वो 1826 ईस्वी में मिला था। 1826 ईस्वी में चार्ल्स मेसन को मिला था। किसको मिला था? चार्ल्स मेसन को। यानी कि पहली बार हड़प्पा सभ्यता के साक्ष्य देखा गया था। कहाँ पे, कहाँ पे देखा गया था? तो वो देखा गया था पाकिस्तान के माउंट गोमरी एक जिला है, वहीं देखा गया था। बात उन दिनों की है जब जो ये चार्ल्स मेसन जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के क्या थे, ईस्ट इंडिया कंपनी में एक कर्मचारी थे। इनको कुछ दिनों का अवकाश मिला था। ये अवकाश में पाकिस्तान के एक जिला है माउंट गोमरी, वहाँ ये गए थे। वहाँ जाने के बाद इन्होंने देखा कि किस तरीके से कुछ लोग जो है वो धरती की खुदाई करके ईंट निकाल रहे हैं और इस उसी ईंट से वो क्या कर रहे हैं ना, अपने घर बना रहे हैं, पकी हुई ईंट निकाल रहे हैं। और ये जब चार्ल्स मेसन ने जब इसको देखा तो उसको बड़ा ही आश्चर्य लगा कि आखिर ये क्या है क्या। फिर उन्होंने क्या किया कि एक ईंटे का साक्ष्य लेकर के उस समय के जो गवर्नर जनरल थे उसको दिया और उस, उसको ये बताया कि अगर यहाँ पे हम कुछ खुदाई करते हैं तो यहाँ पे हो सकता है कुछ जानकारी मिल सकती है। उसी कड़ी में उस समय जो, इस समय जो गवर्नर जनरल थे उस गवर्नर जनरल के देखते हैं तो लॉर्ड एमहर्स्ट थे उस समय। जब लॉर्ड एमहर्स्ट के पास वो गए और बताएं कि देखिए वहाँ पे हम गए थे, यानी कि कहाँ गए थे, जो हड़प्पा जहाँ पे जो पाकिस्तान के माउंट गोमरी जिला है वहाँ पे जब हम गए थे तो हमको ये चीज़ हमको वहाँ से मिला। अगर हम लोग उनकी खुदाई करते हैं <clears throat> अगर हम लोग वहाँ पे खुदाई करते हैं तो निश्चित ही है कि किसी सभ्यता के बारे में जानकारी मिलेगा। तो तब जाके तब तब लॉर्ड एमहर्स्ट का जवाब था कि मान लीजिए अगर हम खुदाई करते हैं और ये इन अब ये अपने अतीत के बारे में अगर समझ गए, बूझ गए, क्योंकि उस समय औपनिवेशिक शासन था भारत के ऊपर, ब्रिटिश ब्रिटिश शासन का राज चल रहा था, अगर ये लोग मान के चलिए अगर भारतीय लोग अगर समझ गए, अपने जड़ को अगर समझ गए, तो हो सकता है ये लोग विद्रोह कर दे। इसी इसी को ये मतलब टाल दिए, यानी कि लॉर्ड एमहर्स्ट ने इस बातों को टाल दिए। इसी कड़ी में आगे हम देखते हैं कि अठारह सौ तिरपन ईस्वी में रेलवे का आरंभ हुआ, यानी क्या हुआ कि रेलवे का निर्माण हुआ। जब रेलवे का रेलवे का आरंभ हुआ तो देखते हैं कि रेलवे के निर्माण में पटरियाँ बिछाई गई एक स्थान से दूसरे स्थान पर। उसी कड़ी में हमें और फिर ईंटें ऊँटे का ईंट का साक्ष्य मिला। इस कड़ी में हम देखते हैं कि रेलवे जो पहली बार शुरुआत हुआ था वो मुंबई से थाने कितने किलोमीटर चला था? चौंतीस किलोमीटर। कब चला था? सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को पहली बार रेलवे के मतलब रेलवे चला था। कितने किलोमीटर चला था? चौंतीस किलोमीटर। तो जब हम उस समय देखेंगे तो इसके बाद क्या हुआ ना कि अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में क्या हुआ कि अलेक्जेंडर कनिंघम को मतलब कि रेलवे विभाग का, रेलवे का मतलब रेलवे का काम दिया कि ये रेलवे ट्रैक बिछाने का काम दिया। ये एक महानिर्देशक था। इसी के इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ब्रंटन बंधु नाम के जो भा, दो भाई थे इनको ये नियुक्त किए। और इन्होंने क्या किया कि लाहौर से कराची के बीच में जब रेल लाइन बिछा रहे थे, यानी कि रेलवे ट्रैक बिछा रहे थे, उसी कड़ी में इसको बहुत ज़्यादा पत्थर यानी ईंटें के साक्ष्य मिला और, और भी और बहुत सारे साक्ष्य मिला। तब इन्होंने क्या किया कि इन्होंने लॉर्ड इन्होंने क्या किया, लॉर्ड इन्होंने दिया अलेक्जेंडर कनिंघम को। और अलेक्जेंडर कनिंघम जो उस समय के गवर्नर जनरल थे, अठारह सौ छप्पन इसमें जो गवर्नर जनरल हम देखेंगे तो उस समय गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। चूंकि अठारह सौ छप्पन ईस्वी में डलहौजी का शासन समाप्त हुआ था शुरुआत में, और लॉर्ड कैनिंग उस समय के गवर्नर जनरल थे और ये भारत के अंतिम भारत के पहले वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल भी थे। जब इनको दिया तो क्या किया कि ये इस पर तो थोड़ा बहुत बात चर्चा किए, लेकिन उसके अगले ही साल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में देखते हैं कि भारत अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का युद्ध हो गया। जब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का युद्ध हो गया तो उसमें दो तीन साल इसका लग गया, तो इस पे इस विषय पे चर्चा भी नहीं चला। इसके बाद जब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह जब शांत हुआ, इसके बाद इस पे फिर से एक बार चर्चा हुआ। जब इसमें चर्चा पहली जब उसके बाद फिर से चर्चा हुआ तो हम देखते हैं तब हम देखते हैं अठारह सौ इकसठ ईस्वी में भारतीय पुरातत्विक सर्वेक्षण विभाग की स्थापना हुआ। अगर आप देखिए यहाँ पे एक नोट करने वाली बात है आपको कि देखिए यहाँ पर अगर आपको पूछा जाएगा कि भारतीय पुरातत्विक सर्वेक्षण विभाग के स्थापना किसने किया तो हम कैनिंग, कैनिंग कहेंगे। किसे कहेंगे? लॉर्ड कैनिंग ने किया था। लेकिन भारतीय पुरातत्विक सर्वेक्षण विभाग के जनक अगर पूछ दिया जाए तो हम अलेक्जेंडर कनिंघम को कहेंगे, अलेक्जेंडर कनिंघम को कहेंगे, क्योंकि वो शुरू से ही मतलब इस दिशा में काम कर रहे थे। क्योंकि इसके अधिकार क्षेत्र में नहीं था इसलिए वो भारतीय पुरातत्विक सर्वेक्षण विभाग के स्थापना नहीं कर पाए, बल्कि वो उनके पहले महानिर्देशक भी बने। तो इसीलिए हम अगर जनक की बात कहें, देखिए जनक की बात कहें तो अलेक्जेंडर कनिंघम को कहेंगे और स्थापना की बात कहेंगे तो हम लॉर्ड कैनिंग का नाम लेंगे।
तो देखिए क्या हुआ कि भारतीय लॉर्ड कैनिंग ने इसका स्थापना किया और पहले महानिर्देशक जो बना वो लॉर्ड कनिंघम बना। लॉर्ड कनिंघम ने क्या किया, वो अब चले गए। अब हड़प्पा सभ्यता के बारे में जब इसको थोड़ा बहुत जानकारी मिला तो इसने क्या किया कि वो वेद में, उपनिषद में, अन्य अन्य ग्रंथ जो है उस ग्रंथों में इसके बारे में खोजने लगा। लेकिन आप भी जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता जो है किसी ग्रंथ में लिखा गया नहीं है, बल्कि ये जो पुरातात्विक स्रोत है जैसे मन के हो गया, इन सभी के, इन सभी से इसके बारे में जानकारी मिला है। तो किस तरीके, किस, कैसे उसको ग्रंथ में मिलता, तो उसको क्या हुआ कि उसको ग्रंथ में नहीं मिला, उसी कड़ी में वो खोजते खोजते वो खुद ही डेट कर गए। जब वो डेट कर गए तो इस पर क्या हुआ कि ये तो मतलब अब वो काम रुक गया। फिर आगे इसी कड़ी में क्या हुआ कि जो भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग है उसका गवर्नर जनरल बना जॉन मार्शल। कब बना? 1920 ईस्वी में। जॉन मार्शल क्या हुआ, इसके गवर्नर जनरल बन के बना, जॉन मार्शल इसके महानिर्देशक बना। उसी कड़ी में, उसी कड़ी में 1920 ईस्वी में जॉन मार्शल को महानिर्देशक बनाया गया। भारतीय भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग एएसआई का महानिर्देशक बनाया गया जॉन मार्शल को। और जॉन मार्शल ने क्या किया कि बहुत हुआ, बहुत समय लग गया इसके खुदाई में, 1826 ईस्वी से चला आ रहा है, अभी तक खुदाई नहीं हो पाया। तो इसने क्या किया कि एक संगठन बनाया, यानी एक संगठन में इन्होंने दो लोगों को नियुक्त किया। जो पहला था वो दयाराम सहनी था और दूसरा जो था वो राखल दास बनर्जी था। इन दोनों ने, इन दोनों ने हड़प्पा सभ्यता के खोज कर दी, यानी कि यहाँ पे आप हड़प्पा सभ्यता के पहली बार खोज हो गया। अब आप देखते होंगे, कहीं कहीं देखते होंगे तब देखते होंगे कि हड़प्पा सभ्यता लिखा होता है, कहीं पे सिंधु घाटी सभ्यता है। तो आपके मन में एक प्रश्न उठता होगा कि आखिर हड़प्पा सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं। देखिए इसका एकमात्र जवाब है, एक मतलब इसका एक जवाब है, मतलब आप लोग के मन में एक प्रश्न उठता होगा कि हड़प्पा सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं। इसका बड़ा ही सिंपल जवाब है। देखिए हड़प्पा नामक स्थान पर पहली बार हड़प्पा सभ्यता का खोज हुआ था, इसी कारण हड़प्पा सभ्यता इसका नाम पड़ा। क्योंकि ये सिंधु घाटी, सिंधु के इर्द गिर्द में ही, इर्द गिर्द मतलब सिंधु नदी के इर्द गिर्द में ही अन्य स्थलों के बारे में जानकारी मिला, इसीलिए हम देखते हैं इसको सिंधु घाटी सभ्यता के भी नाम दिया जाता है। देखिए तो क्या हुआ, इसी कड़ी में क्या हुआ ना कि राखल दास बनर्जी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज कर दी। किस नदी के किनारे? तो रावी नदी के किनारे। और मोहनजोदड़ो की खोज किसने कर दी? मोहनजोदड़ो को खोज कर दी राखल दास बनर्जी ने। किस नदी के किनारे? सिंधु नदी के किनारे। हड़प्पा सभ्यता के जो एक खोज की, खोज की है वो 1921 ईस्वी में, और मोहनजोदारो के जो खोज हुआ वो 1922 ईस्वी, यानी कि पहला, पहला हड़प्पा दूसरा मोहनजोदड़ो, ये दोनों खुदाई हो गया। अब यहाँ से हम जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी मिल गया है। अब क्या होगा, यहाँ से अन्य अन्य स्थलों के बारे में खुदाई अब स्टार्ट होगा। चलिए हम अपने अगले स्लाइड पे चलते हैं। उम्मीद करते हैं आपको यहाँ तक वीडियो बहुत ही आसान शब्दों में समझ में आ रही होगी।
चलिए हम दूसरा जो टॉपिक है हमारा, दूसरा टॉपिक हमारा भौगोलिक विस्तार, यानी भौगोलिक विस्तार में हम देखेंगे कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार कहाँ से कहाँ तक था, आखिर हड़प्पा सभ्यता कहाँ से शुरू हुआ था और कहाँ तक जा करके वो अंत हुआ। इसी कड़ी में हम देखते हैं, कभी-कभी आपसे पूछ देगा कि हड़प्पा सभ्यता का कितने किलोमीटर में फैला हुआ था, तो आप देखेंगे इसका जवाब है बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किमी, बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किमी में फैला हुआ था। इसका आकार कैसा था, तो आकार त्रिभुजाकार था। देखिए आपको पूछ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता का आकार कैसा था, दे सकता है अंडाकार था, गोलाकार था, त्रिभुजाकार था या वर्गाकार था, तो आपका जवाब क्या होगा, त्रिभुजाकार था। इसी कड़ी में हम देखते हैं आगे हड़प्पा सभ्यता में देखेंगे, हड़प्पा सभ्यता में सबसे अधिक स्थल जो मिला है वो गुजरात से मिला है, यानी कि आज़ादी के बाद जब सबसे ज़्यादा खुदाई में जो स्थल मिला है वो गुजरात से मिला है। धौलावीरा भी गुजरात में ही है। अब हम देखेंगे प्रथम प्रमाण हड़प्पा में, जो हम पीछे बात कुछ बात कर चुके हैं कि प्रथम प्रमाण हड़प्पा से मिला है, भारत के पश्चिमी उत्तर भाग में है। जॉन मार्शल ने हड़प्पा नाम दिया था। या अब ये नाम सोचेंगे कि हड़प्पा नाम किसने दिया था, हड़प्पा नाम जॉन मार्शल ने दिया था। आपको ऑनलाइन में पूछ सकता था कि हड़प्पा, हड़प्पा नाम किसने दिया, जॉन मार्शल दे देगा, अलेक्जेंडर कनिंघम दे देगा, और भी दो तीन नाम दे देगा, तो आपका आंसर, आपका जवाब क्या होगा, जॉन मार्शल। चलिए हम अपने अगले स्लाइड में चलते हैं। देखिए हम विस्तार को समझते हैं कि नॉर्थ से साउथ तक कहाँ था, ईस्ट से वेस्ट तक, ईस्ट से लेके वेस्ट तक इसका विस्तार कहाँ था। देखिए अगर हम नॉर्थ की बात करें, अगर हम नॉर्थ की बात करें तो नॉर्थ में क्या था ना कि मांडा में, नॉर्थ में मांडा है जो एक शहर है जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है, यहाँ तक था। अगर साउथ की बात करें तो ये दैमाबाद तक फैला हुआ था। इसके बाद अगर हम वेस्ट की बात करें तो वो सुतकांगोडोर बलूचिस्तान तक फैला हुआ था। और अगर हम, अगर हम ईस्ट की बात करें तो आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में फैला हुआ था। देखिए आपसे एक, आपसे बहुत ही आसान शब्दों में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए हड़प्पा सभ्यता के विस्तार नॉर्थ में कहाँ था, या ये भी पूछ सकता है कि साउथ में कहाँ था, ईस्ट में कहाँ था और वेस्ट में कहाँ था। कभी-कभी क्या होता है ना कि ये किस, ये जो स्थल है वो किस नदी के किनारे है ये भी पूछ लिया जाता है। तो चलिए हम एक बार नदी को भी देख लेते हैं ताकि अगर आपके एग्जाम में ऐसा प्रश्न आता है नदी से रिलेटेड तो आप गलत ना करें। देखिए अगर हम नदी की बात करें तो सुतकांगोडोर जो थे वो दस्क नदी के किनारे था, दस्क नदी के किनारे था। अगर हम मांडा की बात करें तो मांडा हमारा चेनाब नदी के किनारे था। अगर हम आलमगीरपुर, आलमगीरपुर की बात करें तो ये हिंडन नदी के किनारे था। और दैमाबाद की बात करें तो ये प्रवरा नदी के किनारे था, जो गुजा-, गो-, जो गोदावरी के सहायक नदी थी। देखिए आपको समझने में थोड़ा सा अगर ये कठिनाई हुआ होगा तो एक ट्रिक भी है इसको याद करने का, बहुत ही आसान ट्रिक, बहुत ही असाधारण ट्रिक है। उस ट्रिक के माध्यम से आप इसको याद रख सकते हैं बहुत लंबे समय तक। देखिए ये जो ट्रिक है वो सम ए डी। देखिए ट्रिक समझाने का मतलब ये है ना कि आपको एग्जाम पास करना है, और एग्जाम पास करना है तो आप अगर ट्रिक से याद रखते हैं तो थोड़ा ज़्यादा समय तक याद रखेंगे। ऐसे आप क्या होता है ना, कंफ्यूज हो जाते होंगे। तो देखिए सम एडी एक ट्रिक है। हम शुरुआत करेंगे ना पश्चिम किनारे से याद करेंगे। देखिए स से क्या होता है, स से सुतकांगडोर, यानी कि जो पश्चिमी किनारे से शुरुआत करेंगे आप क्लॉक वाइज जाएंगे, यानी पश्चिमी किनारे से जाएंगे उत्तर में, उत्तर से जाएंगे पूरब में, पूरब से जाएंगे दक्षिण में। देखिए स से क्या हो गया, सुतकांगडोर हो गया। म से क्या हो गया, मांडा हो गया, जो कहाँ कौन सा किनारा है, वो हमारा उत्तरी किनारा है। अगर ए से देखेंगे तो ए से क्या होता है, ए से हमारा होता है आलमगीर, आलमगीरपुर। ये कहाँ है आलमगीरपुर, ये हमारा पूर्वी किनारा है। और अगर डी से देखेंगे तो डी से होता है हमारा दैमाबाद, जो कहाँ है, हमारा दक्षिणी किनारा है। तो बड़ी आसान शब्दों में इसको समझ सकते हैं, आसान ट्रिक भी है, ज़्यादा याद रखने की झमेला भी नहीं होगा। सम एडी याद रखिए। और आप कहाँ से शुरू करना है, पश्चिम से शुरू करना है, पश्चिम से शुरू करना है, पश्चिम के बाद जाना है उत्तर में, उत्तर के बाद जाना है पूर्व में, और पूर्व के बाद जाना है दक्षिण में। इस तरीके से भौगोलिक विस्तार को आप समझ सकते हैं। चलिए अपने नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब देखिए हड़प्पा सभ्यता के एक विशेषता जो है वो हड़प्पा सभ्यता की विशेषता, यानी कि हड़प्पा कुल मिलाकर अगर हड़प्पा सभ्यता को देखते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण होता है उसकी विशेषता। विशेषता में पहला जो है नगर नियोजन प्रणाली, यानी कि नगर को बड़े ही सुव्यवस्थित तरीके से सुव्यवस्थित तरीके से बसाया गया था, इसी को नगर नियोजन प्रणाली कहते हैं। देखिए नगर नियोजन प्रणाली को अगर हम पढ़ते हैं तो किसी एक शहर का एग्जाम्पल लेकर हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए ये मोहनजोदड़ो का हम एग्जाम्पल लेते हैं, मोहनजोदारो, मोहनजोदारो का एग्जाम्पल ले लीजिए। जैसे मान लीजिए क्या मोहनजोदारो है, ये हो गया, क्या होगा, ये हो गया सिंधु नदी, ये क्या हो गया सिंधु नदी, सिंधु नदी हो गया। तो सिंधु नदी में क्या हुआ, एक हो गया, क्या हुआ, ये हो गया पश्चिमी किनारा और ये क्या हो गया पूर्वी किनारा। क्योंकि नगर को दो भागों में बांटा गया था, एक था पश्चिमी किनारा, एक था पूर्वी किनारा। पश्चिमी किनारा में क्या थे, वो अमीर वर्ग के लोग रहते थे, जो शासक प्रशासक उस समय के थे वो रहते थे। और पूर्वी किनारा में जो आम लोग थे, जैसे शिक्षक हो गया, टीचर हो गया, ग्रामीण जो व्यक्ति जो हो गया, सैनिक हो गया, व्यापारी हो गया, ये सब पूर्वी किनारा में रहते थे। यानी पश्चिमी किनारा में अमीर वर्ग के लोग रहते थे और पूर्वी किनारा में गरीब वर्ग के लोग रहते थे। ऐसे याद रख सकते हैं आप। अगर हम इसमें देखेंगे, देखिए चूंकि कुल मिलाकर हड़प्पा सभ्यता के जितने भी स्थल थे वो दो ही भागों में बटा था, लेकिन इसके एक अपवाद है धौलावीरा। धौलावीरा जो था वो तीन भागों में बटा था। पहला तो हो गया पूर्वी किनारा, दूसरा हो गया पश्चिमी किनारा और बीच का एक था मध्यम किनारा। इसको हम एक याद रखेंगे कि धौलावीरा को नोट में हम याद रखेंगे कि धौलावीरा को तीन भागों में बांटा गया था। अब हम देखेंगे कि धौलावीरा को तीन भागों में बांटा गया था। सड़क एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। सड़क कैसे काटती थी, समकोण पर काटती थी। जैसे मान लीजिए ये मुख्य सड़क हो गया और ये एक गली की सड़क जो था वो एक दूसरे के समकोण पर काटती थी। उन, उन उत्तम जल व्यवस्था था, वहाँ का जल व्यवस्था कैसा था, उत्तम जल व्यवस्था था। देखिए ये फिगर है उस समय के नगर नियोजन के फिगर है।
चलिए अब सार्वजनिक स्नानागार यानी सार्वजनिक स्नानागार के बारे में समझ लेते हैं। दूसरी जो विशेषता है वो सार्वजनिक स्नानागार की, क्योंकि देखिए एक, एक जो स्नानागार होता है वो पर्सनल यानी कि घर में अपने सबके घर में होता है, और एक होता है सार्वजनिक स्नानागार जो वर्तमान में भी देखते होंगे कि अगर यूपी बिहार से होंगे तो आप नदी या पोखर का नाम सुने होंगे, जहाँ पे अगर कोई भी धार्मिक अनुष्ठान वाला काम होता है तो लोग पहले वहाँ नहा करके पूजा पाठ करते हैं। ठीक इसी तरीके से मोहनजोदारो में भी सार्वजनिक स्नानागार का प्रमाण मिला है, जो माना जाता है कि वो धार्मिक अनुष्ठान से संबंधित था। जैसे मान लीजिए कोई पूजा पाठ हुआ या कोई, कोई यज्ञ हो तो उस समय क्या करते थे वो लोग नहा करके स्नान करके उसमें नहाते थे और इसके बाद वहाँ से अपना आगे का पूजा पाठ जो भी हो वो करते थे। और देखेंगे अगर हम स्नानागार के देखेंगे तो स्नानागार के प्रमाण कहाँ से मिला है, वो मोहनजोदड़ो से मिला है। इसका प्रयोग क्या था, धार्मिक अनुष्ठान के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। और इसके सीढ़ी भी थी, जैसे स्नानागार मान लीजिए ये स्नानागार हुआ, मान लीजिए स्नानागार हुआ तो क्या था ना कि उत्तर से दक्षिण में यानी कि सीढ़ी बनी होती थी, उत्तर में भी सीढ़ी बनी होती है और दक्षिण में भी सीढ़ी बनी होती है। इस होकर के जाते थे और नहा करके इसी होकर के ऊपर भी आ जाते थे। तो देखिए यहाँ लिखा भी है दक्षिण दिशा में इसकी सीढ़ियाँ होती थी। इसको एक फिगर के माध्यम से भी समझेंगे। देखिए ये है हमारा उस समय के स्नानागार, जैसे वर्तमान में भी देखते होंगे इस, इस तरीके के स्नानागार आप देखे होंगे बहुत सारा। जैसे बनारस में अगर आप रहते होंगे तो इस तरीके के देखे हुए होंगे, और कहीं अपने गांव और में, गांव में भी रहते होंगे तो देखे होंगे पोखर भी इस तरीके का बनने लगा है और बहुत सारा है भी। देखिए कैसे यहाँ पे, यहाँ पे सीढ़ी बना हुआ है, यहाँ पे भी सीढ़ी बना हुआ है। तो इस तरीके से ये लोग उतरते थे यहाँ पे नहा करके और अपना आगे का पूजा पाठ जो भी हो वो किया करते थे। हड़प्पा सभ्यता के एक प्रमुख विशेषता जो है ईंटें। देखिए चूंकि हड़प्पा सभ्यता के जब हम पहला टॉपिक की जब शुरुआत किए हैं वहाँ पे आप देखे होंगे इस चैप्टर का नाम ही दिया है एनटीए ने, ईंट मनके एवं अस्थियाँ। अपना सिलेबस भी दिया हो और एनसीईआरटी में भी यही लिखा है। तो चूंकि ईंट मनके अगर अस्थियाँ दिया हुआ है तो विशेष फोकस हमको ईंटे पे देना है, क्योंकि अगर यहाँ से अगर एक भी दो क्वेश्चन अगर पूछे जा रहे हैं तो हमारा गलत ना हो। देखिए ईंट की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता में अगर देखेंगे तो कुल मिलाकर जितने भी शहर देखते हैं उसमें पकी हुई ईंटों का साक्ष्य मिलता है। अगर एक दो शहर को छोड़ दे तो एक दो शहर में अब बात भी है जहाँ कच्चे माने जहाँ पे कच्ची ईंटों का साक्ष्य मिला है, जैसे कालीबंगा में अगर हम देखते हैं तो कच्ची ईंटों का साक्ष्य मिला है। अन्य स्थलों में जब देखेंगे तो वहाँ पे पक्की ईंटों का साक्ष्य मिला है। इस तरह हम देखते हैं हड़प्पा हो गया, मोहनजोदारो हो गया एवं प्रमुख एवं प्रमुख नगर पक्की ईंटों से बने थे। इसके बाद देखेंगे सभी प्रकार के ईंटें एक निश्चित अनुपात में बनाए बने थे और अधिकांशतः ये आयताकार थे। देखिए यहाँ पे एक पॉइंट निकल के आता है, आयताकार थे। जैसे आपसे पूछ देगा ना कि हड़प्पा सभ्यता के ईंटें कैसे थे, गोलाकार थे, अंडाकार थे, वर्गाकार थे, आयताकार थे, तो आपका क्या जवाब होगा, आयताकार थे। क्योंकि आयताकार आजकल वर्तमान में भी अगर ईंटे का स्वरूप देखेंगे तो आयताकार ही है। तो इस हिसाब से आप याद रखेंगे कि कैसा ईंटा है तो आयताकार था। चलिए अब एक और यहाँ से क्वेश्चन जो पिछले साल भी पूछा गया था, पूछे, पूछा जाएगा कि आपसे कि बताइए कि ईंटा का लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई कितना था। तो पिछले साल ये, पिछले साल एनटीए ने इस, ये क्वेश्चन पूछा भी था, हो सकता है आगे भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे विशेष फोकस कीजिएगा।
देखिए उसकी अगर लंबाई लंबाई चौड़ाई और मोटाई की बात करें तो लंबाई चौड़ाई और मोटाई की जो रेशियो है चार रेशियो दो रेशियो वन है, यानी कि लंबाई कितना है चार है, चौड़ाई कितना है दो है और मोटाई कितना है एक है। तो इस तरह हम देखें कि ईंटें, इस तरह हम देखें कि ईंटा का क्या इतिहास है, यानी किस तरीके से ईंटा ईंटा वहाँ पर थी। तो चूंकि हम आज यहीं आज यहीं तक हम पढ़ेंगे और अगले स्लाइड में हम अगले वीडियो में आगे के बारे में देखेंगे कि कैसे किस तरीके से आगे जो जो भी हुआ था, आगे का जो भी प्लान है वो किस तरीके से हुआ था। तो यहीं पे आज हम इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आप लोगों को कुछ समझने में परेशानी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में अपना वो, लिख सकते हैं। अगर आपको आज के वीडियो समझने में कुछ परेशानी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।